दोस्तों वंदे मातरम। आज हम jyotiraditya scindia जी की कुंडली के ऊपर विश्लेषण करेंगे। काफ़ी समय से वो एक शेल में चले गए हैं जब से वो राज्यसभा के मेंबर बने हैं, और हम देखेंगे कि आने वाला समय उनके बारे में क्या दिखाता है। इस कुंडली में अगर हम विश्लेषण करें तो इनका राजकुल के साथ कनेक्शन दिखाई देता है। क्लासिकल एस्ट्रोलॉजी में कुछ ऐसे रूल्स हैं जैसे कि लग्नेश, यहाँ पर द्वितीयेश भी है साथ में, इसका एकादशेश मंगल के साथ चौथे एवं दसवें घर में कनेक्शन बना हुआ है। दसवां घर कार्य का है, चौथा घर जनता का है। साथ में इलेवेंथ हाउस में गुरु एवं शुक्र का साथ में होना कि ऐसे व्यक्ति बहुत ही धनी होते हैं। आप अपार धन, धन की कभी भी कमी नहीं होती है। और साथ में सूर्य एवं गुरु जब नवांश कुंडली में लगन में आ जाते हैं, मित्र सिंह लगन की कुंडली बनती है, तो ये राजकुल से कनेक्शन दिखाई देता है। यहाँ पर बहुत सारे क्वेश्चंस हैं इनके बारे में, जैसे कि jyotiraditya scindia मार्च 2020 में इन्होंने congress पार्टी को छोड़ा और बीजेपी में चले गए। इसके कारण है क्योंकि राहु का अंतर चला हुआ था इनका सितंबर 2018 से जुलाई 2021 के मध्य, जो इंडिकेट करता है कि विरोधाभास, बहुत सारी परेशानियां, चंद्रमा का साथ में होना एक बदलाव दिखाई देता है कि कहीं ना कहीं ये डिससेटिस्फाई थे। और इसके कारण भी हैं कि आप लीडरशिप को बांध नहीं सकते आप। और यहाँ पर मैं ये भी कहूँगा कि ये हमारे देश का भी दुर्भाग्य है कि jyotiraditya scindia जैसे यंग लीडर्स इस कुंडली में लग्नेश शनि और वो भी 24 डिग्री पे कुंभ लगन का भी प्रभाव लिए हुए है। स्टेबल माइंड, स्थिरता, एकाग्रता, शिष्टाचार एवं साथ में स्ट्रॉन्ग मॉरल वैल्यूज़ की एक ऐसी लीडरशिप जब इसको बांधने की कोशिश की जाती है तो congress के लिए इसलिए मैंने कहा कि दुर्भाग्य है, क्योंकि दोस्तों हमारे देश का भी दुर्भाग्य है, congress का भी दुर्भाग्य है, क्योंकि जब तक हमारे देश में ऑपोजिशन स्ट्रांग नहीं होगा देश तरक्की नहीं कर सकता। आज अगर ये congress में होते थे और अगर congress पार्टी इनको अगर सेंटर में लीड रोल पर लेके आती थी तो नो डाउट आज congress के पास आज सेंटर में ज़्यादा नहीं तो 100 से ऊपर सीट्स होती थी। और आज जिस तरह की सिचुएशन चली हुई है भारत की, बेटर सिचुएशन में होते थे हम लोग, क्योंकि जब बीजेपी की बात आती है इतनी सारी सीट्स होना, और कोई ऑपोजिशन नहीं है उनके अगेंस्ट, तो कोई राय देने वाला और तार तार्किक तरीके से विरोध करने वाले जब ऑपोजिशन नहीं होगा तो विनिंग पार्टी के लिए भी बहुत सारी दिक्कतें खड़ी होती हैं। अब क्योंकि ये बीजेपी में चले गए हैं, अभी हम देखेंगे कि बीजेपी में इनका क्या भाग्य है। इससे पहले मैं ये भी बताना चाहूँगा कि एक कहावत भी है, अटल बिहारी वाजपेयी ने जी भी ने भी कुछ इस तरह से बातें कही थी कि परिवार से बड़ी पार्टी होती है। जैसे कि इनकी दादी जी श्रीमती विजया राज सिंधिया, जो कि बीजेपी की she was one of the founder member, लेकिन फिर भी jyotiraditya scindia एवं इनके पिता माधवराव सिंधिया congress के साथ जुड़े रहे, लेकिन अब वो फिर से अपने रूट में वापस चले गए हैं। आगे इनकी कुंडली ये बताती है कि लग्नेश शनि का चौथे घर में चले जाना, जनता स्थान में। अब यहाँ पे बहुत सारे लोगों के क्वेश्चन आएंगे कि ये शनि तो यहाँ पर नीच के हो गए हैं, तो ये राजा कैसे हुए? यहाँ पर नीच भंग राजयोग बना हुआ है इस कुंडली में। अगर आप शनि की स्थिति को देखें तो शनि यहाँ पर नीच होते हुए भी इंसान को राजा बनाते हैं। अगर आप देखेंगे तो 2005 से, जब से ये शनि की महादशा स्टार्ट हुई थी, उसी वक्त से इनका congress में एक अच्छी पोजीशन पे इन्होंने जाना शुरू कर दिया था, इनकी ग्रोथ होनी शुरू हो गई थी और बहुत सारी मिनिस्टरशिप्स को भी इन्होंने हैंडल किया है। किस तरह से शनि नीच के हैं लेकिन लगन को देख रहे हैं, अपनी राशि को, स्वराशि। इट्स इंडिकेशन कि इंसान की मॉरल वैल्यूज़ बहुत हाई होती हैं, ऐसे लोग संस्कारी होते हैं, क्लीन हार्टेड होते हैं, देश के प्रति बहुत ऑनेस्ट और देशभक्ति की भावना हमेशा बनी रहती है, क्योंकि शनि न्यायप्रिय प्लैनेट है और शनि का लगन पर प्रभाव होना, ऐसे लोग अपने देश के लिए किसी भी हद हद तक अच्छे कार्य करने के लिए जा सकते हैं। एवं इसी शनि का नीचभंग राज यूं बना क्योंकि नीचभंग राजयोग इसलिए बना क्योंकि मंगल दसवें घर में बैठे हुए हैं और मंगल की शनि के ऊपर दृष्टि और मेष राशि के ऊपर, मंगल की मेष राशि मंगल की मूल त्रिकोण राशि है, तो मंगल का अपनी राशि को देखना ये नीच भंग राजयोग बनता है। साथ में यहाँ पर शनि भी मंगल को वेध कर रहे हैं, शनि अपनी ऊंच राशि को देख रहे हैं, तो नीच भंग राजयोग की स्थिति बनी हुई है यहाँ पर। इसी तरह से ये राजयोग बना और साथ में अगर हम चंद्रमा से भी देखते हैं, चंद्रमा से देखें तो चंद्रमा यहाँ पर केमद्रुम योग बना हुआ है। चंद्र कुंडली से मैं विश्लेषण कर रहा हूँ अभी।
चंद्र और गुरु आपस में केंद्रों में हैं और गुरु के साथ शुक्र भी है, तो ये केमद्रुम योग कहीं ना कहीं प्रभाव खत्म हो जाता है, बल्कि ये ऑस्पिशियस रिजल्ट्स की तरफ इशारा करता है। चंद्रमा से देखिए तीसरे घर में शनि एवं एकादश घर में सूर्य, उपचय हाउसेस में सूर्य एवं शनि का चले जाना इंसान को बहुत ही साहसी, निर्भय बनाता है और लीडरशिप बहुत स्ट्रांग होती है ऐसे लोगों की और निर्णय लेने की क्षमता बहुत स्ट्रांग होती है। ऐसे लोग फिक्र नहीं करते कभी भी, बस अपना अ, कोई अपने लिए कार्य सिद्धि नहीं होती, इंटेंशंस बहुत अच्छी होती हैं और कार्यों को अंजाम देते चले जाते हैं फल की इच्छा किए बिना। तो चंद्र कुंडली बहुत स्ट्रांग है। अब आ जाते हैं हम नवमांश कुंडली पर, जो मैंने कहा था कि सूर्य एवं गुरु। देखिए इस कुंडली में शन, सूर्य एवं गुरु, लग्नेश एवं पंचमेश का कनेक्शन बना हुआ है, साथ में सप्तमेश एवं नवमेश, मंगल एवं शनि का भी न्याय हाउस, नाइन्थ हाउस और भाग्य घर भी कहा जाता है इसको। इसमें शनि मंगल का भेद बना हुआ है और साथ में शनि ऊंच के हैं, लगन कुंडली में नीच के हैं, इस कुंडली में ऊंच के हैं नवांश कुंडली में, और साथ में राहु का शनि के साथ होना एक्सपेंशन कर देता है, शनि के बेनिफिट्स को बढ़ा देगा। आप ये भी क्वेश्चंस आते हैं कि जब ये गुना में जो इनका, जब ये एमपी रहे हैं तो इनका क्षेत्र रहा है, जब ये 2019 में इनकी हार हुई थी उस समय पीरियड्स जो सब पीरियड एंड दशा, महादशा, अंतर्दशा शुभ नहीं चल रही थी। और इसको अगर हम जनरल लाइफ में कहें तो ये भी कह सकते हैं कि गुना के लोगों का ये दुर्भाग्य था कि ऐसी स्ट्रॉन्ग शख्सियत को उन्होंने वहाँ पर मौका नहीं दिया। अब ये क्योंकि बीजेपी में आ चुके हैं, क्या ये सेटिस्फाई हैं बीजेपी से? अगर हम दशा देखते हैं पीछे तो ये जो राहु में शुक्र एवं सूर्य के जो परतंत्र चले गए हैं, ये इंडिकेट करते हैं कि इनको कहीं ना कहीं सेंटर में, मिनिस्ट्री में कोई ना कोई रोल मिलना चाहिए था, लेकिन अभी तक नहीं मिला। अभी तक सिर्फ ये राज्यसभा में मेंबर हैं। गुरु का अंतर शुरू होने वाला है और ये शुरू होगा नाइन्थ जुलाई 2021 को। हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि इस कुंडली में शनि नीच के हैं, बेशक मकर लगन में साढ़ सती का प्रभाव नहीं होता है, लेकिन शनि नीच के हैं तो कहीं ना कहीं इनको परेशानियां भी देते जाएंगे जाते जाते। और ये साढ़ सती का जो प्रभाव है शनि 22 डिग्री पर काफ़ी लंबा प्रभाव है, ये 2026 तक ये प्रभाव रहेगा साढ़ सती का।
गुरु ये इंडिकेट करता है कि नाइन्थ जुलाई 2021 के बाद ट्रांसफॉर्मेशन, चेंज, बदलाव, कोई ना कोई सत्ता, प्रमोशन, ये इस तरह से इंडिकेशन दिखाई देते हैं क्योंकि गुरु ट्वेल्थ लॉर्ड है इस कुंडली में और गुरु की स्वराशि धनु, गुरु की मूल त्रिकोण राशि धनु में बुध एवं सूर्य बैठे हुए हैं एवं गुरु ट्वेल्थ में चले गए हैं ग्यारहवें घर में और शुक्र के साथ हैं। ट्वेल्थ टू ट्वेल्थ का चले जाना, व्यय का व्यय हो जाना मीन्स कि बहुत अच्छे रिजल्ट गुरु के यहाँ पर दिखाई देंगे और एक ट्रांसफॉर्मेशन, प्रमोशन। लेकिन यहाँ पर यह भी इंडिकेशन है क्योंकि गुरु का फिर भी ट्वेल्थ हाउस में चले जाना, भारतीय जनता पार्टी को भी गुरु से ही देखा जाता है। व्यय हो जाना दो तरह के इंडिकेशन देता है कि बदलाव भी देता है, करियर में चेंजेस भी दिखाई देते हैं, लेकिन साथ-साथ में पार्टी से डिससेटिस्फैक्शन भी दिखाई देती है और पार्टी के जो नेता रहेंगे इनके बीजेपी के, उनके साथ कोई ना कोई विरोधाभास दिखाई देता है। अब यहाँ पे कुछ प्रैक्टिकल सॉल्यूशन भी मैं कहूँगा। बुध के महादशा में अभी मैं नहीं जाना चाहता, जो कि 20 जनवरी 2024 से शुरू होगी, इसके ऊपर हम डिटेल में एनालिसिस करेंगे। बट मैं ये कहना चाहता हूँ, बीजेपी के लिए भी एक मैसेज है कि बहुत ज़रूरी है कि बीजेपी का जो वक्त अभी चला हुआ है सिक्स अप्रैल 2021 से, ये समय शुभ नहीं है उनका फर्स्ट क्वार्टर 2024 तक। तो ये जो यंग लीडरशिप है, ये प्रैक्टिकल रेमेडीज़ होती हैं कि ऐसे लीडरशिप को आगे लाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी को ये नहीं भूलना चाहिए कि 2020 में मध्य प्रदेश में jyotiraditya scindia जी की वजह से ही बीजेपी फिर से अपनी सत्ता कायम कर पाई है, क्योंकि इन्होंने जब congress से रिज़ाइन किया था तो इनके साथ कुछ एमएलएज जो इनके बहुत खास थे, जो इनको मानते हैं, वो लोग भी साथ में ही चले गए थे इनके। तो वहाँ पर congress पार्टी का ब्रेकअप हुआ था, कमलनाथ जी नहीं कंटिन्यू कर पाए थे एवं सत्ता चली गई थी बीजेपी के हाथ में। सो आने वाले टाइम में अगर हम इनकी लीडरशिप की बात करें तो practical remedies again Bharatiya Janata party के पास अभी भी समय है, क्योंकि अभी भी हम इलेक्शंस की बात अगर देखते हैं, तमिलनाडु में बीजेपी खो चुकी है आधार, West Bengal में बीजेपी नहीं आ पाई जिस तरह से दावे किए जा रहे थे बीजेपी द्वारा। तो कहीं ना कहीं मध्य प्रदेश में अगर सत्ता को बचाना है आने वाले समय में तो बहुत ज़रूरी है कि ऐसी यंग लीडरशिप को भी मौका दिया जाए।
दोस्तों, ये मेरे विश्लेषण हैं और अगेन ट्वेंटी जैन 2024 के बाद ये जो बुध की महादशा है बहुत कुछ कहती है अपने आप में। इसके ऊपर मैं कभी एक और वीडियो दूंगा, सेकंड पार्ट, क्योंकि मैं वर्षफल भी स्टडी करूंगा इनका। और रही बात ये जो करंट अभी पीरियड चला हुआ है, शनि में गुरु का अंतर सिर्फ साढ़े साती परेशान कर रही है, और अगर ये छोटे-मोटे सॉल्यूशंस भी अगर करते हैं तो ये आने वाले समय में बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही फ़ायदेमंद दशा साबित होगी इनके लिए। दोस्तों, मुझे इजाज़त दीजिए, धन्यवाद। भारत माता की जय।